नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का the News में। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के आप कह सकते हैं शुरुआत हो चुकी है और आज पहले चरण का मतदान है। उत्तर प्रदेश की आठ अलग अलग सीटों पर मतदान जारी है। वोटर सुबह ही उठ गए और उसके बाद वो वोटिंग करने के लिए अपनी अपनी सीटों पर अगर आप देखेंगे कि भीड़ जो है उनकी देखने के लिए मिल रही है। लेकिन इसी बीच जैसे ही एक तरफ वोटिंग जारी हुई तो वैसे ही समाजवादी पार्टी का जो एक्स हैंडल है उस पर हर बार की तरह, हर चुनाव की तरह बैक टू बैक उन आठ सीटों का जिक्र किया गया जिन सीटों पर आज मतदान होना है। जी हाँ, ये कौन कौन सी आठ सीटें हैं जहां पर आज मतदान चल रहा है, आपको हम बता देते हैं। उत्तर प्रदेश की रामपुर, पीलीभीत, सहारनपुर, कैराना, नगीना, मुजफ्फरनगर, बिजनौर और मुरादाबाद सीट पर वोटिंग आज चल रही है। जिसके बाद समाजवादी पार्टी ने बूथ कैप्चरिंग का दावा कर दिया। चुनाव आयोग को जो है संज्ञान लेने की बात कह दी। कहीं पे वोटिंग स्लो चल रही है ये भी उन्होंने कह दिया। ईवीएम स्लो चल रहा है ये भी कह रही है। ईवीएम खराब हो गई, यानी एक भी ये सीट जिसके आज कह सकते हैं जिस पर आज वोटिंग चल रही है, एक भी सीट समाजवादी पार्टी ने नहीं छोड़ी है। मुजफ्फरनगर से लेकर कैराना तक सारी सीटों को लेकर बैक टू बैक वो सिर्फ और सिर्फ पोस्ट डालते नजर आए। कई सारे पोस्ट उनके पूरे सोशल मीडिया पर आज सुबह से जब से मतदान शुरू हुआ तब से उन्होंने बैक टू बैक सिर्फ और सिर्फ पोस्ट डाले हैं। और उसके बाद लोग जो है इसका मजाक भी बना रहे हैं और कह रहे हैं क्या हम इसे एग्जिट पोल का अर्ली ट्रेंड मान ले। तो आप देखिए किस तरीके से स्थिति देखने के लिए मिल रही है। हम कुछ पोस्ट आपको बताते हैं जो समाजवादी पार्टी द्वारा किए गए हैं। समाजवादी पार्टी ने कुछ वीडियो क्लिप साझा किया है जहां पर महिलाएं जो है वोटिंग के लिए गई है और वहां पर उन्होंने लिखा है, कैराना लोकसभा के कैराना नगर इस्लामिया इंटर कॉलेज में धीमी गति से चल रहा मतदान, प्रशासन जबरन मतदान की गति को कर रहा प्रभावित, संज्ञान ले चुनाव आयोग, निष्पक्ष मतदान सुनिश्चित हो। अभी रुकिए, ये तो शुरुआत है। इसी तरीके से बकायदा कई सारे पोस्ट हैं उनके। एक और उन्होंने लिखा है, पीलीभीत लोकसभा में समाजवादी पार्टी के बूथ एजेंट को परेशान कर रहा प्रशासन, सपा कार्यकर्ता थाने में जबरन किया गया बंद, मतदाता हो रहा प्रभावित, संज्ञान ले चुनाव आयोग, निष्पक्ष जो है मतदान सुनिश्चित हो। उसके बाद उन्होंने लिखा, हमने आपको बताया कि जो आठ सीटें हमने आपको बताई हैं कि जिन आठ सीटों पर आज मतदान चल रहा है, वोटिंग चल रही है, उन आठ सीटों को लेकर ही बकायदा इन्होंने कई सारे पोस्ट किए हैं। अगला जो है उन्होंने रामपुर को लेकर किया, उन्होंने कहा रामपुर लोकसभा में बूथ संख्या एक सौ चौसठ पर ईवीएम मशीन खराब होने की सूचना, संज्ञान ले चुनाव आयोग। फिर उन्होंने लिखा है कैराना लोकसभा में बूथ संख्या चौरानवे पर मतदाताओं को मतदान करने से रोक रही पीठासीन अधिकारी, किया जा रहा परेशान, संज्ञान ले चुनाव आयोग। मुजफ्फरनगर लोकसभा में बुढ़ाना जो है बुध जो है पैच बूथ संख्या तीन सौ दस पर ईवीएम मशीन खराब हो गई है, संज्ञान ले चुनाव आयोग। रामपुर लोकसभा में बूथ संख्या एक सौ उनतीस पर वोटर लिस्ट में नहीं है कई मुस्लिम मतदाताओं के नाम, संज्ञान ले चुनाव आयोग। कैराना लोकसभा में बूथ संख्या एक सौ तीस और एक सौ इकतीस पर वोटर लिस्ट में नहीं है कई मतदाताओं के नाम, संज्ञान ले चुनाव आयोग। मुरादाबाद लोकसभा में ठाकुर द्वार में बूथ नंबर आठ सौ पर कुछ असामाजिक तत्व मतदाताओं को मतदान करने से रोक रहे, चुनाव आयोग संज्ञान ले। रामपुर लोकसभा के बिलासपुर में बूथ संख्या साठ पर पीठासीन अधिकारी मतदाताओं को भ्रमित करके बिना मतदान कराए वापस भेज रहे हैं, संज्ञान ले चुनाव आयोग। कैराना लोकसभा में नुक्कड़ के बूथ नंबर 28, 29, 30 और 31 पर पर्ची न मिलने के कारण मतदाताओं को हो रही परेशानी, मतदाता हो रहे प्रभावित, संज्ञान ले चुनाव आयोग। और इस तरीके से ये लिस्ट लंबी है, खत्म होने वाली ही नहीं है। अगर हम आपको बताएं तो समाजवादी पार्टी का जो ये इनका ऑफिशियल हैंडल है, जो एक्स पर इनका ये हैंडल है, और इस हैंडल पर अगर आप देखेंगे तो बैक टू बैक सिर्फ और सिर्फ आपको ये पोस्ट नजर आएंगे। ये सारे पोस्ट जो है चुनाव को लेकर किए गए हैं। यहाँ पर जितनी भी सीटों पर मतदान हो रहा है, जितनी भी सीट जो है आज वोटिंग चल रही है, उन सभी सीटों पर इनका यही है। सभी सीटों पर उन्होंने सिर्फ और सिर्फ जो है ट्वीट कर रखे हैं। सभी सीटों को लेकर जो है उन्हें लग रहा है कि दिक्कत है, कहीं ईवीएम खराब है, कहीं वोटर लिस्ट में वोटर का नाम नहीं है। और आपको बता दें कि पहली बार नहीं है, हर बार इसी तरीके का नज़ारा देखने के लिए मिलता है। हर बार जो है जो है इसी तरीके की स्थिति देखने के लिए मिलती है। और पहले चरण में वोटिंग के बीच जो है विपक्ष हार मानती नजर आ रही है। और साफ तौर पर अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं स्थिति काफी ज्यादा खराब है, क्योंकि हर बार लोकसभा चुनाव हो या विधानसभा चुनाव, इसी तरीके से रोना गाना ये मचाकर रखते हैं, इसी तरीके की स्थिति जो है बनाए रखते हैं और इसी तरीके से जो है इनका कंडीशन देखने के लिए मिलता है। यानी साफ तौर पर चुनाव के रिजल्ट आने से पहले ही समाजवादी पार्टी जैसे विपक्षी जो नेता है, विपक्षी जो दल है, वो हार मान रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि उनके लिए कुछ किया नहीं जा सकता है। वो पहले ही हार मान चुके हैं। हर बार लोकसभा चुनाव, हर बार अगर आप देखेंगे कि जो है विधानसभा चुनाव में जब भी वोटिंग शुरू होती है, इनका ये रोना शुरू हो जाता है, बूथ में गड़बड़ी है, मतदाता जो है मतदान नहीं कर पा रही हैं, ये लिस्ट में शामिल नहीं है, वो लिस्ट में शामिल नहीं है, ऐसा नहीं हो पा रहा है, वैसा नहीं हो पा रहा है। यानी एक के बाद एक कई तरह की चीजें, कई तरह के बयान जो है वो लगातार देखने के लिए मिलते हैं, जो बताते हैं कि किस तरीके की स्थिति इस वक्त विपक्ष के अंदर है, बौखलाहट कितनी ज्यादा है कि वोटिंग शुरू हो गई और उनका रोना गाना शुरू हो गया है। आठ की आठ सीटें जो है कैराना, मुजफ्फरनगर, आपको बता दें कि जो है मुरादाबाद, सहारनपुर, पीलीभीत, रामपुर, नगीना, सभी जगह पर वोटिंग चल रही है और बाकायदा समाजवादी पार्टी ने एक भी सीट नहीं छोड़ी है। हर सीट को लेकर उन्होंने पोस्ट किया, हर सीट को लेकर उन्होंने जो है कोई ना कोई दिक्कत जताई है, हर सीट को लेकर उनको ऐसा लगता है कि कोई ना कोई परेशानी है, कोई ना कोई जो है दिक्कत देखने के लिए मिल रही है, कहीं कुछ है, कभी कहीं कुछ है। और हर वक्त जो है चुनाव आयोग को कह रहे हैं आप संज्ञान लो, आप संज्ञान लो, आप संज्ञान लो। तो समाजवादी पार्टी का हर बार का यही चोचला है। अगर आप कहेंगे कि हमेशा जब भी वोटिंग शुरू हो जाती है, रोना शुरू करते हैं, क्योंकि अपनी हार को लेकर इतने ज्यादा आश्वस्त होते हैं कि ठिकरा ईवीएम पर फोड़ना ही होता है। कभी से लेकर याचिका डाली जाती है, कभी ईवीएम पर सवाल उठाए जाते हैं, कभी कुछ कहा जाता है, कभी कहा जा रहा है कि मुस्लिम वोटर्स के नाम नहीं है लिस्ट में से लेकर संज्ञान ले। तो लगातार पूरे इस चुनाव आप कह सकते हैं प्रक्रिया के दौरान, पूरी वोटिंग के दौरान, पूरे अगर आप कहेंगे कि जब तक ये पूरे आ, कहेंगे फेस का चुनाव चलता रहेगा, हर जगह इसी तरीके से विपक्ष का हाल देखने के लिए मिलता है, जहां पर वो सिर्फ और सिर्फ अपने एक्स हैंडल का इस्तेमाल करके बैक टू बैक सभी सीटों में दिक्कत और परेशानी बताकर पहले ही ये एक सिनेरियो स्थापित कर देते हैं कि हाँ दिक्कत हुई थी, परेशानी हुई थी और निष्पक्ष चुनाव नहीं हुआ है, इसी वजह से विपक्ष हार गया है या विपक्ष को जो है अगर आप कहेंगे कि अच्छी जो है सीटें नहीं मिल पाई हैं। तो ये कहीं ना कहीं पहले से ही एक सिनेरियो तैयार कर लिया जाता है और इसे पूरी तरीके से प्लान के तहत किया जाता है। बहुत सारे पोस्ट किए जाते हैं, ट्वीट किए जाते हैं, एजेंडा प्रोपेगेंडा की तरह से आगे बढ़ाया जाता है। कहा जाता है बूथ कैप्चरिंग हो रही है, मतदाताओं को नहीं किया, मतदान करने नहीं दिया रहा, मुस्लिम वोटर्स के नाम नहीं है, ताकि पूरी तरीके से एक स्टोरी सेटअप कर दिया जाए और कल को जब आप हार जाए तो इसका ठिकरा विपक्ष जो है आराम से ईवीएम और BJP पर फोड़ सके। जैसे मैं आपको बता दें कि लगातार समाजवादी पार्टी हर सेकंड में, अगर आप कहेंगे हर मिनट में एक पोस्ट जरूर डाल रही है और उस पोस्ट में सिर्फ और सिर्फ जो है इनके द्वारा कंप्लेन, कंप्लेन और कंप्लेन किए जा रही हैं। अभी ठीक हम आपको बता रहे हैं कि अगर आप टाइमिंग देखिएगा 10 मिनट पहले, 5 मिनट पहले, 3 मिनट पहले, 1 मिनट पहले, इस तरीके से तो इन्होंने बाकायदा पोस्ट डाले हुए हैं। अभी तुरंत जो उन्होंने पोस्ट कर दिया हम आपको वो भी बता देते हैं। कैराना को लेकर उन्होंने तुरंत अभी पोस्ट किया है। कैराना लोकसभा में शामली में बूथ संख्या चार सौ सैंतालीस पर मुस्लिम मतदाताओं के साथ अभद्रता कर रही पुलिस, नहीं करने दिया जा रहा मतदान, चुनाव आयोग संज्ञान ले। और इसके तुरंत बाद उन्होंने एक और पोस्ट किया है, जरा वो भी देखिए कि क्या है। और लिखा है मुरादाबाद लोकसभा के ठाकुर द्वार में बूथ संख्या आठ सौ सैंतालीस पर मतदाताओं को वोट डालने से रोका जा रहा है, प्रशासन कर रही है ऐसा, मतदान की गति हो रही प्रभावित, चुनाव आयोग संज्ञान ले, निष्पक्ष मतदान सुनिश्चित करें। यानी हर पोस्ट में वही लाइन, चुनाव आयोग संज्ञान ले, निष्पक्ष चुनाव, निष्पक्ष मतदान सुनिश्चित हो, निष्पक्ष मतदान सुरक्षित हो, और इसी तरीके से बस सीटें बदलती जा रही है और कंप्लेंट जो है सेम टू सेम है। यानी साफ तौर पर विपक्ष अपनी हार को देखकर पहले ही बौखला चुका है और पहले ही उन्होंने वोटिंग के साथ साथ रोना शुरू कर दिया है। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला ये बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, इस मामले पर अब आपकी भी जो राय वो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।